नमश्कर दुस्तो एक जमाना एसा हुआ करता था जब किसी फिल्म में एक हीरो को कास्ट करने के लिए कई सारी धारनाय बनी हुई थी उसका गोरा रंग, अच्छे लुक्स, अच्छी परसनल्टी इन सारी चीजों को प्रात्मिकतर दी जाती थी एसा नहीं है कि आज इंडस्टी से ये सारी धारनाय मिट गई है मगर चार दशक पहले एक एशर सक्स ने फिल्म इंडस्टी में एंट्री मारी जिसने इन धारनाओं को कमजोर जरूर कर दिया था साधरन से दिखने वाला ये शक्स एक दमदार आवाज और एक्टिंग के प्रती एसा जुनून जिसने उसे सिर्फ भारत ही नहीं बलकि विश्वभर में पहचान दिलाई और इस एक्टर का नाम है ओमपुरी ओमपुरी ने एक्टर की एक एसी परिभाशा गड़ी जिसने सिनेमा की दुनिया में एक मिसाल कायम की नामुमकिन सी लगने वाली बात को मुमकिन किया इसे में आज हम आपको एक्टर ओमपुरी के सत्तरवी जनम दिन पर बता रहे हैं उनके संघर्ष और सफलता की कहानी बता दे ओमपुरी का जनम 18 अक्टूमबर 1950 को पंजाब के अमबाला में हुआ था उनका जीवन गरीबी में गुजरा उन्होंने एक इंटर्व्यू के दोरान बताया था कि जब वे 6 साल के थे तो एक धाबे पे बरतन साफ किया करते थे एक्टर को बच्पन से ही फिल्मों का शोक था और उन्होंने अपनी आरंबिक पढ़ई पूरी करने के बाद एक्टिंग इसकूल में दाखिला लेनी की ठानी और उन्होंने नेशनल इसकूल ओफ ड्रामा में एड्मिशन लिया एक्टर का संखर्श यहीं खतम नहीं हुआ उन्हें नेशनल इसकूल ओफ ड्रामा में ये महसूस हुआ कि वे अपने सांथियों की तुलना में उनकी इंगलिश बड़ी खराब है वे इस बात को लेकर बहुत मायूस रहते थे फिर उन्होंने इंगलिश सिखने की इच्छा जाहिर की तो इसमें उनके मेंटर ने उनकी मदद की इसके अलावा साथ ही नसीर उद्धिन शाह ने भी उनका बहुत सांथ दिया ओमपूरी ने इंगलिश पर इतनी अच्छी पकड़ बना ली कि उन्होंने 20 से ज़्यादा इंगलिश फिल्मों में काम किया ओमपूरी ने बॉलिवुड की एक से बढ़कर एक फिल्मों में काम किया फिर आखिरकार 6 जनवरी 2017 को इस महान कलाकारन दुनिया को अलविदा कह दिया तो दोस्तो अगर आप भी ओमपूरी सहब की एक्टिंग के दिवाने हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करें साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि फिल्मी दुनिया से जुड़ी तमाम रोचक खबरे हम आपके लिए लाते रहें